हेलो दोस्तों, मैं हूँ इस channel ka host सुमित और आज मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया कहानी सुनाने जा रहा हूँ, जिसका नाम है चाय और चपरासी। यह तब की बात है जब मैं मध्य प्रदेश के सागर ज़िले के एक छोटे से कस्बे केसली में सरकारी स्कूल में ग्यारहवीं में पढ़ता था। हमारे यहाँ अंग्रेजी के एक सर श्रीवास्तव जी थे। उनकी एक आदत ये थी कि पढ़ाते समय अगर किसी शब्द पर अटक गए तो पूरा पीरियड ही उस शब्द की चर्चा में निकल जाता था। एक दिन क्लास में डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड के द्वारा विश्व के प्रथम हृदय प्रत्यारोपण का लेसन चल रहा था। उसी में एक शब्द आया, आर्म चेयर। एक लड़के ने पूछ लिया कि सर, ये आर्म चेयर कैसी होती है? बस, सर शुरू हो गए। अंग्रेज़ों के यहाँ आराम करने वाली एक कुर्सी होती है, जिस पर जब थक जाते हैं तो आराम से पीठ ठिकाकर झूलते रहते हैं, साथ में चाय की चुस्कियों का आनंद लेते हैं। अब बात आर्म चेयर से चाय की तरफ मुड़ी। अंग्रेज जब थक जाते हैं तब अपनी थकान उतारने के लिए चाय पीते हैं। हमारे यहाँ जैसे नहीं कि कोई काम नहीं तो चाय पी लो, टाइम पास करना हो तो चाय पी लो, कोई आ गया तो भी चाय पी लो। भारतीयों के चाय पीने का लंबा लेक्चर चल ही रहा था कि दरवाजे पर चपरासी चाय लेकर आ गया। सर चाय। यह सुनकर पूरी क्लास हंसने लगी। अब चपरासी हैरान, वो कभी अपने कपड़ों को देखे, कभी अपने पैर को। तो मित्रों, मैं ये उम्मीद करता हूँ कि जीवन का ये छोटा सा एक हास्य किस्सा आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपके पास भी ऐसा कोई किस्सा है तो हमें अपनी स्टोरी को इंस्टाग्राम पर भेजें, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंचे।